मैं हूं तरसेम JATAIN और आप देख रहे हैं JATAIN classes। चलिए शुरू करते हैं। What do we mean by chemical kinetics का मतलब क्या है, डिटेल से भी बात करेंगे। जहां जरूरत होगी कि डिटेल में जाने की जरूरत है वहां पर डिटेल में जाएंगे हम, जहां जरूरत है कि ये काम का टॉपिक नहीं है उसको थोड़ा सा जल्दबाजी में भी करेंगे हम, ठीक है। Chemical Kinetics, Kinetics का मतलब होता है बेटा मोशन, मोशन मींस मूवमेंट, और केमिकल का मतलब आप समझते हो जिस तरह से हमारे पास रिएक्टेंट्स वगैरह है और प्रोडक्ट वगैरह है। तो Chemical Kinetics एक ऐसी ब्रांच है जिस जो ब्रांच हमें यह बताएगी कि जो रिएक्टेंट्स हैं वो प्रोडक्ट के अंदर जो कन्वर्ट हो रहे हैं उनकी जो स्पीड है, जो रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन है कि किस स्पीड से रिएक्टेंट प्रोडक्ट के अंदर कन्वर्ट होंगे उसके बारे में जो हमें बताएगी वो क्या कहलाएगी बेटा, Chemical Kinetics हमारे पास कहलाएगी। तो as the name suggest chemical kinetics, भाई Chemical Kinetics मतलब मोशन के अंदर आ गए हैं। अब केमिकल मोशन में आने का मतलब ये है रिएक्टेंट किस में कन्वर्ट हो रहे हैं हमारे पास, प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट हो रहे हैं, तो उनकी स्पीड के बारे में जो स्टडी करेगी that is known as chemical kinetics. तो चलिए स्पीड की बात हो रही है यहां पर, तो रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन की बात करेंगे हम सबसे पहले, that is rate of chemical reaction. क्या मतलब है रेट का, स्पीड का, किस स्पीड के साथ रिएक्टेंट प्रोडक्ट के अंदर कन्वर्ट हो रहे हैं, that is known as rate of reaction. मान लीजिए कोई रिएक्शन बहुत फास्ट होती है, जैसे बर्निंग ऑफ मैचस्टिक है, आपने माचिस जलाई तुरंत एकदम से जलने लग जाएगी, तो वो क्या है, बहुत ही फास्ट रिएक्शन है। कई रिएक्शन बहुत स्लो होती है, जैसे रस्टिंग ऑफ आयरन है हमारे पास, आज आपने लोहा रखा, ये तो है नहीं कि अभी की अभी जंग लग जाएगा, उसको टाइम लगेगा, एक दिन दो दिन तीन दिन टाइम लगेगा। तो कुछ रिएक्शन बहुत फास्ट होती हैं, कुछ रिएक्शन बहुत स्लो होती हैं। तो जो फास्ट रिएक्शन उनको बोलेंगे हम कि their rate of reaction is very fast, और जो स्लो रिएक्शन उनको बोलेंगे their rate of reaction is very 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 slow. तो चलिए बात कर लेते हैं ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं जिनके ऊपर रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड करेगा, the factors on which rate of reaction depends वो करने वाले हैं। तो बात करते हैं बेटा सबसे पहला टेम्परेचर। टेम्परेचर, तो बताइए कुछ रिएक्शन, मान लीजिए आपको लकड़ी जलानी है बेटा, क्या जलानी है, लकड़ी, तो बताओ गर्मियों में जल्दी जलेगी या सर्दियों में जल्दी जलेगी? ऑब्वियसली गर्मियों में जल्दी जलेगी वो, क्योंकि गर्मियों में टेम्परेचर क्या होता है, हाई। इट मींस कई रिएक्शन ऐसी होती है जहां पर टेम्परेचर इंक्रीज करने से जो रेट ऑफ रिएक्शन है आर ओ आर, अब आर ओ आर को हम रेट ऑफ रिएक्शन बोला करेंगे, क्या करता है, इंक्रीज करता है। ऐसी रिएक्शन कौन सी होती है, एंडोथर्मिक रिएक्शन। बट कई रिएक्शन ऐसी भी है जहां पर टेम्परेचर आपको डिक्रीज करना पड़ता है उनके रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज करने के लिए, ऐसी रिएक्शन आपको मिलेंगी एक्सोथर्मिक रिएक्शन। तो इट मींस टेम्परेचर भी रेट ऑफ रिएक्शन को अफेक्ट करता है। चलिए और पॉइंट पे आते हैं हमारे पास बेटा। सेकंड पॉइंट आपके पास कॉन्सेंट्रेशन।
क्या है? कंसंट्रेशन। मान लीजिए ए और बी रिएक्ट करके आपके पास पी बना रहे हैं, प्रोडक्ट पी बना रहे हैं। अब ए बी से यदि रिएक्ट करेगा, कभी भी रिएक्ट करेगा, तो ए की कंसंट्रेशन ज्यादा है और बी की कंसंट्रेशन भी ज्यादा। देखो ए भी ज्यादा बी भी ज्यादा, तो जितना ज्यादा ए होगा जितना ज्यादा बी होगा वो जल्दी जल्दी टकराएगा एक दूसरे से और क्या बनाएंगे बेटा, जल्दी जल्दी वो प्रोडक्ट्स बनाएंगे। तो हम बोल सकते हैं कि यदि कहीं पर कंसंट्रेशन इंक्रीज करेगी तो जो रेट ऑफ रिएक्शन है आर ओ आर वो भी क्या करेगा बेटा, इंक्रीज करेगा। ठीक है, कंसंट्रेशन हाल फिलहाल यहां पर आप कंसीडर कर लीजिए, अमाउंट से मतलब है। ठीक है, थर्ड है हमारे पास बेटा कैटलिस्ट। कैटालिस्ट बताइए कहीं पर यदि कैटलिस्ट प्रेजेंट है तो वो रेट ऑफ रिएक्शन को क्या कर देता है, बढ़ा देता है। कैटलिस्ट होते ही ऐसे सब्सटेंस हैं जो रेट ऑफ रिएक्शंस को क्या कर देते हैं, इंक्रीज कर देते हैं। जैसे डाइजेशन ऑफ फूड है बेटा, हमारी बॉडी के अंदर खाना है वो कितना टाइम लेता है, अभी हाल फिलहाल देखो आप रात को खाकर सोते हैं, सुबह उठते तो डाइजेस्ट हो जाता है खाना सुबह तक, तो लगभग आठ या सात आठ घंटे लगते हैं डाइजेस्ट होने में, क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर एंजाइम्स प्रेजेंट हैं, बायोकेमिकल कैटलिस्ट प्रेजेंट है हमारी बॉडी के अंदर, वो जो डाइजेशन ऑफ फूड है उस प्रोसेस को क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं, इसलिए जल्दी से खाना क्या हो जाता है, डाइजेस्ट हो जाता है। तो इट मींस कैटलिस्ट इंक्रीज करते हैं किसको, रेट ऑफ रिएक्शन को, उत्प्रेरक बोलते हैं बेटा इसको। आगे चलते हैं बेटा, next point, surface area. Surface area, मैं आपसे कहूं कि घर पे जब आप लकड़ी लगाते हो चूल्हे के अंदर जलाने के लिए, तो लकड़ी तोड़ के लगाते हो या सीधी लकड़ी लगा देते हो, बताओ? तोड़ के लगाते हैं। तोड़ने से क्या होगा बेटा, देखिए मान लीजिए ये आपके पास लकड़ी का कोई लोग है, जब आप इसको ब्रेक करोगे छोटे छोटे टुकड़ों के अंदर, ठीक है, तो सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाता है। देखो ये वाला सरफेस पहले नहीं था, ये वाला सरफेस पहले नहीं था, अब इंक्रीज हो गया। तो as the surface area increases rate of reaction increases. जैसे जैसे सरफेस एरिया बढ़ेगा, आप टुकड़ों में काट लेंगे किसी चीज को तो सरफेस एरिया बढ़ जाता है, तो रेट ऑफ रिएक्शन भी हमारे पास क्या हो जाता है बेटा, इंक्रीज हो जाता है। यदि बात करें हम गैसियस रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की, जहां पर रिएक्टेंट और प्रोडक्ट क्या हो आपके पास गैस, तो वहां पर प्रेशर का भी इफेक्ट पड़ेगा बेटा। किसका भी इफेक्ट पड़ने वाला है, प्रेशर का इफेक्ट भी पड़ेगा। तो प्रेशर बढ़ाने से गैस की अमाउंट कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी, तो रिएक्शन क्या हो जाएगी, फास्ट। तो हाल फिलहाल ये थे हमारे पास ऐसे फैक्टर्स जो रेट ऑफ रिएक्शन को क्या करेंगे, अफेक्ट करेंगे। टेम्परेचर अफेक्ट करेगा, कंसंट्रेशन अफेक्ट करेगी, कैटलिस्ट अफेक्ट करेगा, सरफेस एरिया अफेक्ट करेगा, और क्या अफेक्ट करने वाला बेटा, प्रेशर। और फाइनली आ जाता हमारे पास नेचर ऑफ रिएक्टेंट बेटा, नेचर ऑफ रिएक्टेंट। आपने किस तरह के रिएक्टेंट ले रखे हैं, वो जल्दी रिएक्ट करने वाले रिएक्टेंट है या लेट रिएक्ट करेंगे, वो भी तो डिपेंड करेगा ना। तो कुछ रिएक्टेंट ऐसे होते हैं बहुत जल्दी रिएक्ट कर लेते हैं क्योंकि उनका बॉन्ड कमजोर होता है, वो बॉन्ड जल्दी से क्लीव हो जाता है, टूट जाता है, तो नया बॉन्ड बना लेते हैं वो। कुछ रिएक्टेंट स्टेबल होते हैं, वो जल्दी से रिएक्ट नहीं करते हैं हमारे पास। तो इस तरह से नेचर ऑफ रिएक्टेंट पे भी क्या डिपेंड करेगा हमारे पास, रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड करने वाला है। ये थे हमारे पास factors affecting rate of reaction. Let's proceed further.
तो चलिए बेटा प्रोसीड करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ कि जो रेट ऑफ रिएक्शन है उसमें दो तरह से हम उसको डिफाइन कर सकते हैं, एवरेज एंड इंस्टेंटेनियस रेट। उसे पहले आप समझिए, देखिए क्या है। मान लीजिए ये है हमारे पास कंसंट्रेशन और टाइम का ग्राफ बनाए। ये टाइम है बेटा, यहां पर है कंसंट्रेशन, क्या है? कंसंट्रेशन। अब देखो ये मेरे पास रिएक्टेंट है, ये किसमें कन्वर्ट हो रहा है? प्रोडक्ट के अंदर। तो बताइए टाइम के साथ जैसे जैसे टाइम चलेगा, जैसे जैसे टाइम प्रोसीड करेगा तो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन कम होती जाएगी, क्योंकि भाई रिएक्टेंट तो कंज्यूम होते जाएंगे ना, वो तो यूज होते जाएंगे। जैसे आप रोटी बना रहे हो, जब आटा है, आटा आटा तो धीरे धीरे कम होता जाएगा ना, और रोटियां धीरे धीरे बढ़ती जाएंगी। तो रोटियां तो प्रोडक्ट है और आटा क्या है? रिएक्टेंट। तो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन धीरे धीरे घटती जाएगी और प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन धीरे धीरे बढ़ती जाएगी। तो यहां पर यदि मैं कंसंट्रेशन बात करूं रिएक्टेंट की, बेटा किसकी बात करूं? रिएक्टेंट की। तो बोलिए रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन शुरू में क्या थी? ज्यादा। तो शुरू में कंसंट्रेशन थी ज्यादा, जैसे जैसे टाइम बीतेगा, टाइम बीतेगा तो रिएक्शन की कंसंट्रेशन धीरे धीरे क्या हो जाएगी? कम बेटा। तो धीरे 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 क्या होती जाएगी? कंसंट्रेशन कम होती जाएगी। यदि इसी ग्राफ को मैं प्रोडक्ट की टर्म में बनाने की कोशिश करूं तो यहां पर लिखूं मैं कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट, यहां पर लिखा मैंने टाइम। तो बताइए शुरू में तो एक भी रोटी नहीं थी आपके पास, जैसे जैसे टाइम बीता तो रोटियां बनने लग गई, मतलब प्रोडक्ट बनने लग गया। तो प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन शुरू में जीरो थी और धीरे धीरे प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन क्या होने लग गई है? बढ़ने लग गई है। ठीक है, तो इस तरह से हम ग्राफ बना सकते हैं रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन का। अब आपसे कहें एवरेज रेट निकालो बेटा, क्या निकालो यहां पर? एवरेज रेट। जैसे आपसे कहें कि कोई बस जा रही है दिल्ली से बंबई तक, उसकी एवरेज स्पीड बताओ, तो आप क्या करते हो बेटा? मान लीजिए दो घंटे के बीच में इतने कि इसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया और वो कितना टाइम लिया, उसकी रेशियो जो लेते हो आप वही एवरेज रेट आ जाता है। तो देखिए एवरेज रेट निकालने के लिए मैंने दो टाइम कंसीडर कर लिया, यहां पर दो टाइम, एक टाइम कंसीडर कर लिया बेटा टी वन, एक टाइम कंसीडर कर लिया बेटा यहां पर T two. Okay, T one time पे जो कंसंट्रेशन है वो है मेरे पास C one concentration, C one. T two time पे जो कंसंट्रेशन है वो है मेरे पास बेटा सी टू कंसंट्रेशन। तो मेरे को एवरेज रेट निकालना है, आर एवरेज। तो कैसे निकालना पड़ेगा? टी टू टाइम पे कितनी कंसंट्रेशन थी, टी वन टाइम पे कितनी कंसंट्रेशन थी, दैट इज सी टू थी टी टू टाइम पे, minus C one divide by T two minus T one. Okay, got it. तो आगे लिखा जाएगा भाई C two minus C one का मतलब क्या है? Delta C, change in concentration.
T two minus T one का मतलब क्या है बेटा, डेल्टा टी, क्या आ जाएगा, डेल्टा टी। तो ये क्या आ गया आपके पास, एवरेज रेट ऑफ रिएक्शन आ गया है, ठीक है। प्रोडक्ट की बात करें तो प्रोडक्ट की टर्म में भी भाई टी वन टाइम पे कंसंट्रेशन मान ली हमने इतनी है, टी वन टाइम पे कंसंट्रेशन इतनी, टी टू टाइम पे कंसंट्रेशन हमारे पास है इतनी, this is C two, this is C one. तो क्या आ जाएगा यहां पर भी, आर एवरेज आ जाएगा हमारे पास, that is C two minus C one divide by T two minus T one is equal to delta C divide by क्या आ जाएगा, डेल्टा टी आ जाएगा। गॉट इट। अब आगे समझो, यदि मैं रिएक्टेंट की बात करूं बेटा, यहां पर रिएक्टेंट की टर्म्स में बात हो रही है, तो बताइए डेल्टा सी नेगेटिव आएगा नहीं आएगा, चेक करो। चेंज इन कंसंट्रेशन नेगेटिव आएगा या नहीं आएगा, ये कैसे चेक करो। देखो सी वन कंसंट्रेशन तो ज्यादा है, सी टू कंसंट्रेशन कम है। देखो C two C one, C two C one, तो सी टू में से सी वन घटाओगे, सी टू में से सी वन, तो माइनस का साइन आएगा। तो ऐसा नहीं लग रहा कि यहां से जो रेट है बेटा, रेट वो नेगेटिव आ जाएगा। बताओ, अरे डेल्टा सी की वैल्यू नेगेटिव आएगी तो ये रेट आर एवरेज की वैल्यू भी तो क्या आ जाएगी आपके पास, नेगेटिव आ जाएगी। तो क्या रेट नेगेटिव होता है? नहीं होता। तो लेकिन यहां पर तो रेट नेगेटिव आ रहा है, तो इससे बचने के लिए जब भी रेट को आप, जब भी रेट को आप रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन की टर्म में लिखोगे तो आगे साइन माइनस का पहले लगा देना, delta R divide by delta T. इसका मतलब क्या, delta R by delta T का change in concentration of reactant divide by time में चेंज कितना आया है। माइनस साइन किसको शो करेगा, देखो क्या करेगा, बोलो डेल्टा आर रिएक्टेंट की टर्म में डेल्टा आर नेगेटिव आएगा, इस नेगेटिव को ये नेगेटिव क्या बना देगा, पॉजिटिव बना देगा, तो आर पॉजिटिव आ जाएगा ताकि रेट पॉजिटिव रहे। बट यहां पर डेल्टा सी पहले से ही पॉजिटिव है तो प्रोडक्ट की टर्म में आर एवरेज आप एज इट इज लिख सकते हो, that is delta P divide by delta T, positive का साइन लगाकर आकर। डेल्टा पी का मतलब change in concentration of product divide by change in concentration of ये time, sorry change in time, जो डेल्टा टी आएगा हमारे पास। तो इस तरह से हम क्या लिख सकते हैं, एवरेज रेट। एवरेज रेट लिखा जाएगा लार्ज डिफरेंस के लिए, लार्ज डिफरेंस के लिए। यदि यहां पर स्मॉल डिफरेंस है बेटा तो वो डेल्टा आर बन जाएगा हमारे पास D R by D T, delta T बन जाएगा डी टी। ये किसके लिए होगा हमारे पास, स्मॉल चेंज के लिए। सेम यहां पर ये क्या हो जाएगा बेटा, डी पी डिवाइड बाई क्या हो जाएगा, D T, again for small change. ज्यादा चेंज ले रहे हो तो डेल्टा पी, स्मॉल चेंज ले रहे हो तो क्या आ जाएगा आपके पास, डी पी आ जाएगा। ये होगा हमारे पास एवरेज रेट। जो टाइम दिया गया है जिसका एवरेज रेट निकालना आपको जिस टाइम के बीच में, उन्हीं दो टाइम की दो कंसंट्रेशन ले लो, फाइनल में से इनिशियल माइनस करो, टी टू में से टी वन माइनस करो, उसकी जो रेशियो आएगी that will be R average. चलिए प्रोसीड करते हैं आर इंस्टेंटेनियस की तरफ।
तो चलिए बेटा प्रोसीड करते हैं आर इंस्टेंटेनियस की तरफ। तो देखिए आर इंस्टेंटेनियस का मतलब क्या होता है, किसी पार्टिकुलर टाइम पे, किसी पार्टिकुलर टाइम पे आपको रिएक्शन का रेट बताना। जैसे 9 बजे रिएक्शन शुरू हुई, 9 बजे, और आप कहो कि हमें तो नौ बजकर दस मिनट पैंतालीस सेकंड और वो छोटा क्या होता है, उतने टाइम पे हमें रिएक्शन का रेट बता दो भाई। तो बताइए आर कैसे लिखते हैं हम, C two minus C one divide by T two minus T one reactant की टर्म में, तो आगे माइनस का साइन लगाना पड़ेगा, तो minus delta R divide by क्या हो गया बेटा हमारे पास, डेल्टा टी। तो यदि आप आर इंस्टेंटेनियस निकालना चाहते हो तो जो डेल्टा टी है ये बेटा अप्रोच करना चाहिए जीरो को, मतलब टाइम गैप नहीं होना चाहिए। उन्होंने एग्जैक्ट बोला कि इस पॉइंट पे बताओ नौ बज के दस मिनट पैंतालीस सेकंड और इतनी वो माइक्रो सेकंड होती है ना, इस पे, इन, इस पे हमें रेट बताओ। तो डेल्टा टी तो जीरो को अप्रोच करने लग जाएगा, क्योंकि इंस्टेंट का मतलब तो किसी पार्टिकुलर इंस्टेंट पे होता है ना, एक पार्टिकुलर बिंदु पे, इस पॉइंट पे रेट बताओ। तो भाई हमें डेल्टा टी किसको अप्रोच करना पड़ेगा, जीरो को अप्रोच करना पड़ेगा। तो यहां कैसे निकालेंगे, मान लीजिए इस टाइम पे आपको रेट निकालना, ये टाइम हो गया बेटा, ये रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन हो गई है, इस टाइम पे आपको क्या निकालना है, इंस्टेंटेनियस रेट। तो जो ये पॉइंट आएगा बेटा, ये पॉइंट, इस पे टेंजेंट ड्रॉ करना पड़ेगा आपको। क्या ड्रॉ करना पड़ेगा, यहां से टेंजेंट ड्रॉ करना पड़ेगा। ये मैंने टेंजेंट ड्रॉ कर दिया, दिस इज ओ, ये पॉइंट आया बेटा ए, ये पॉइंट आया बेटा मेरे पास बी आया, ठीक है। इस एंगल को मान लेता हूं मैं क्या, थीटा। तो मेरे को क्या लेना पड़ेगा, आर इंस्टेंटेनियस निकालने के लिए, that is minus delta R divide by delta T, मेरे को निकालना पड़ेगा स्लोप। क्या निकालना पड़ेगा बेटा, स्लोप, ठीक है, मतलब टेंजेंट निकालना पड़ेगा मेरे को, टेंजेंट थीटा निकालना पड़ेगा। टेंजेंट थीटा क्या होता है बेटा, O A divide by O B, that is O A divide by O B. तो इस तरह से हम क्या निकाल सकते हैं, इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन निकाल सकते हैं।